हेलो फ्रेंज मैं हुवी नीता और आपका स्वागत है सौध की पोटली में तो आज हम बनाएंगे टर्मरिक टी और गोल्डेन मिल्क जिसको हम हल्दी दूद भी करते हैं तो हम सभी जानते हैं कि हल्दी हमारे सरीर में रोक प्रतिरोधक शमता को बढ़ाता है साथ ही इसमें मौझूद एंटिबाइटिक्स दूद में जाकर कैसियम का काम करता है जो हड्यों को मजबूत करता है ये हमारे अंदर से चोट को हील करता है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं टर्मरिक टी के लिए सबसे पहला मेक कप पानी लेंगे हल्का सा गरम होने पे उसमें हम दो काली मिर्च को क्रस्ट करकर डाल देंगे अब इसमें हम छोटे चमच से आदा चमच हल्दी पाउडर डाल देंगे इसको अच्छे से उबाल लेंगे दाल चिनी का टुकडा डाल देंगे एक इंच अद्रक के दो स्लाइसे डाल देंगे इसे हम पाच मिनट तक उबालेंगे पाच मिनट होने के बाद हम इसे एक कप में चान लेंगे इसमें हम हाफ टी स्पून छोटे चमच से नीबू का रस डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा ये टर्मेटिक टी बन कर तयार है, जिसमें बिटामिन C भी है, नीबू का रस, दालचीनी और काली मिर्च है, और हल्दी तो है ही, जोकि हमारे सरीर के इम्यून सिस्टम को तो बढ़ाता है ही, साथ में हमारे सरीर में होने वाली कई बिमारियों से लड़ने के लिए ताकत भी देता है तो इस हल्दी टी को आप भी बनाईए और सब को पिलाईए और हल्दी रहिए तो अब हम बनाएंगे गोल्डेन मिल्क गोल्डेन मिल्क बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप दूद ले लेंगे दूद को हम हलका गरम होने देंगे अब इसमें हम आदा चमज के करीब हल्दी डाल देंगे यह उबलने लगा है नीचे से अब इसमें मेक पिंच के कॉर्डिंग इलाची पाउडर आल देंगे जिससे इसका फ्लीवर बहुत अच्छा आता है वन पिंच दालचीनी पाउडर डालेंगे अगर यह नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं अब इसमें हम दो काली मिर्च कूट कर डाल देंगे थोड़ा सा हम अद्रक क्रस करके डालेंगे और इसमें उबालाने देंगे इसको हम पाच मिनट तक पका लेंगे अच्छे से यह पाच मिनट हो चुका है अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हम गोड़ डाल देंगे यहां पर आप चाहें तो इसमें हनी भी डाल सकते हैं दूद करम है तो गुड़ अपने आप ही मेल्ट हो जाएगा अब इसे हम एक कप में छाल लेंगे तो हमारा यह गोल्डेन मिल्क बंकर तयार हो गया है तो हमारा यह हल्दी दूद बंकर तयार है जिसे हम गोल्डेन मिल्क भी बोलते हैं ये सर्दी चुकाम में तो फायदय मंद है ही, साथ में जब बच्चे को चूट लगती है, तो माँ सबसे पहले किचन के तरह भागती है, और हल्दी तूद त्यार करके देती है, तो ये चूट को भी अंदर से हील करता है, इसमें बहुत ही साधा केल्सियम होता है, तो इस गोल्डेन मिल्क को आप भी बनाएए, और अपने परिवार को पिलाएए, सेफ रहेए, हल्दी रहेए, हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते,